आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे DeltaIndia के अंदर ऑप्शन ट्रेडिंग कैसे करें with TradingView. It's mean कि आप एल्गो से अगर DeltaIndia के अंदर ऑप्शन ट्रेडिंग करना चाहते हो तो किस तरीके से कर पाओगे। ग्लोबल की वीडियो मैंने पहले से डाल रखी है, I think डेढ़ दो साल पहले डाल रखी है, आप चेक करोगे आपको मिल जाएगी। एंड लेटेस्ट वीडियो जो DeltaIndia की है फ्यूचर में ऑर्डर लगाने की, वो मैं डाल चुका हूँ। ये ऑप्शन की डाल रहा हूँ जिसके अंदर एज एक आपको एग्जांपल दिखाऊंगा। तो सबसे पहले तो आपको ऑप्शन में आना है। ऑप्शन में आने के बाद बाय डिफ़ॉल्ट आपके सामने एक्सपायरी आ जाएगी। आपको एक एक्सपायरी चूज़ कर लेनी है। जैसे आपको लेटेस्ट एक्सपायरी पे काम करना है तो आप इसे चूज़ कर लीजिए। एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ। जैसे आप इधर चूज़ करोगे तो आपका जो ये यूआरएल है इसके साथ आपको कॉल का यूआरएल वो दिखेगा कि आप कौन सी स्ट्राइक प्राइस है, कौन सा एक्सपायरी है, पूरी ये चीज़ें दिख रही है। बस आपको इसे कॉपी कर लेना है। इसे कॉपी करने के बाद आपको NEXTLEVLEBOT पे जाना है और यहाँ पर आपको टूल्स एंड हेल्प में जाके सेंटेक्स जनरेटर को ओपन कर लेना है, जो कि मैं अभी ओपन करने जा रहा हूँ। ये ओपन कर लिया। इधर DeltaExchange पे जाना है, यहाँ ऑटो स्ट्राइक के फीचर पे जाना है। ये रहा ऑटो स्ट्राइक प्राइस। यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, ओनली न्यू ऐड, मतलब आप कोई ऑर्डर लगाना चाहते हो कि हाँ भाई ये बाय कॉल बाय करनी है, पुट बाय करनी है, और है एक है ओल्ड क्लोज न्यू ऐड, मतलब आप पुरानी पोजीशन को क्लोज करना चाहते हो, नई पोजीशन को ऐड करना चाहते हो। मोस्टली लोग इसी का यूज़ करते हैं, हम इसी का यूज़ करेंगे। इधर एग्जाम्पल दे रखा है, तो हमने जो कॉपी करा था, आप देखोगे हमने इस चीज़ को कॉपी करा था, इसी चीज़ को यहाँ पेस्ट करेंगे। अब इसके अंदर से हम क्या करेंगे, स्ट्राइक प्राइस को रिमूव कर देंगे और उसके साथ इसको भी रिमूव कर देंगे आपके सामने। ठीक है जी। कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हमने एक क्वांटिटी ले लिया एंड बाय कर दिया नियर बाय। अब नियर बाय क्या होती है मैं आपको समझा दूं। अगर आप देखोगे स्ट्राइक प्राइस के जो अंदर आपको एक चीज़ कॉमन नज़र आ रही होगी, हर स्ट्राइक प्राइस में 200 पॉइंट का गैप है। अगर आप देखोगे तो यहाँ सिक्स एट है, यहाँ सिक्स एट टू है, यहाँ सिक्स एट फोर है, फोर हंड्रेड। तो इस तरीके से हमें पता चल गया 200 का गैप चल रहा है, तो हम 200 नियर बाई ले लेंगे। आप चाहो तो इसे बढ़ा के भी ले सकते हो, बट मैं वो बता रहा हूँ जो कॉमन दिख रही है। आप इसे चाहो तो हज़ार हज़ार पॉइंट भी ले सकते हो, पर जो ऑफिशियल तरीका है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि 200 का गैप है, जिससे हमें राउंड ऑफ करने में आसानी होगी कि हमें राउंड ऑफ किससे करना है। तो हमने 200 कर दिया। अब ये कैलकुलेशन है, कैल का मतलब है कैलकुलेशन। अगर आप ऊपर नीचे करना चाहते हो स्ट्राइक प्राइस को तो उसके लिए है, बट अभी के लिए हम इसे जीरो छोड़ देंगे और इसके बाद प्लस माइनस हम कुछ भी सिलेक्ट कर देंगे अगर हम जीरो कर रहे हैं। अगर हम कोई वैल्यू डालते हैं, जैसे सपोज मानो मेरा स्ट्राइक प्राइस बना साठ हज़ार और मुझे हज़ार पॉइंट ऊपर चाहिए, मतलब मेरे को इकसठ हज़ार पे चाहिए, तो मैं हज़ार पॉइंट यहाँ डाल के एंड प्लस करूँगा। अगर नीचे चाहिए तो मैं माइनस करूँगा हज़ार पॉइंट डाल के। तो ये चीज़ प्लस माइनस के लिए अभी हम इसे प्लस कर देते हैं, जीरो में plus minus doesn't matter. And delta यहाँ सेंटेक्स जनरेट करते हैं। ये कॉपी कर लिया। एंड TRADINGVIEW पर मैंने पहले ही अलर्ट्स बना रखे थे कल ही, पर वो अभी चले गए। चलो कोई नहीं, मैं दोबारा से बना देता हूँ। अलर्ट्स पे आता हूँ एंड ये यहाँ पर बना रखे थे, मैं इन्हें रिमूव कर देता हूँ आपके सामने एंड दोबारा से अलर्ट्स बना लेता हूँ।
तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले लेता हूँ एंड इसको ग्रीन कलर दे देता हूँ एंड इसके अंदर इस सेंटेक्स को डाल देता हूँ। इस सेंटेक्स को मैंने डाल दिया जो मैंने कॉपी वहाँ बनाया था, ठीक है जी। और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कॉल बाय, ठीक है जी। आप पुट बाय का बना रहे हो तो पुट बाय भी कर लोगे। नोटिफिकेशन में जाके आपको वेबहुक डाल देना, वेबहुक आपको डैशबोर्ड पे यहाँ पर मिलेगा, आपको इसे कॉपी करना डाल देना। मैंने पहले से डाल रखा है तो बाय डिफॉल्ट जो मेरा डला हुआ है वो शो हो रहा है एंड मैं इसे सेव कर देता हूँ। कॉन्ट्रैक्ट हमने एक वन लिया है, तो अगर आप अब देखोगे डेल्टा के अंदर मेरी कोई भी पोजीशन नहीं है एंड मैं जैसे ही इस पर क्लिक करूँगा, मैं क्लिक करने जा रहा हूँ एंड जैसे ये प्राइस अलर्ट्स आएगा, अलर्ट्स इधर आएगा, ये अलर्ट्स आया और अगर हम इधर जाएंगे तो आपको दिखेगा मेरा एक ऑर्डर आ गया है, ठीक है जी। आपके सामने नोटिफिकेशन आप अगर देखोगे दोबारा से तो आपको दिख जाएगा यहाँ पर वन लिखा आ गया था। तो मेरी एक पोजीशन लग गई है कॉल की, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि जब मेरा दूसरा सिग्नल आए मेरी कॉल की पोजीशन क्लोज हो जाए एंड पुट की पोजीशन लग जाए, ठीक है जी। अब जो प्राइस है ना वो ध्यान रखना है, आपको चार्ट वो लेना है जिसका प्राइस आप वो कर रहे हो, क्योंकि यहाँ पर एक स्ट्राइक प्राइस जो है करंट प्राइस वो TRADINGVIEW दे रहा है, ठीक है जी। तो इससे हम वो कर रहे हैं, कहीं आप ये नहीं कि इथीरियम का चार्ट लगा के इस पे ऑर्डर डालोगे तो नहीं डलेगा, क्योंकि उसके प्राइस में इसके प्राइस में डिफरेंट होगा और वो स्ट्राइक प्राइस वहाँ पर मिलेगी नहीं। तो मैंने जो चार्ट लिया था वो BTC USD का लिया था, आप उसी का चार्ट लेना जिसका प्राइस जो कि है सेम सेम है, अराउंड इसी के पास है जिस पे आप काम कर रहे हो, जिस पेयर पे आप काम कर रहे हो। I hope मेरी बात को आप समझ पा रहे होगे। तो ये हो गया। अब हम दोबारा सेंटेक्स पे चलते हैं और हम क्या करते हैं, हम यहाँ कह देते हैं कि भाई अभी तो ये क्या कर रहा है, मेरी पुरानी कॉल की पोजीशन को क्लोज करके, अगर सेंटेक्स में देखेंगे तो ये क्या कर रहा है, मेरी पुरानी कॉल की पोजीशन को क्लोज करेगा एंड नई पोजीशन कॉल की ऐड करेगा। यहाँ पर मैंने एक गलती कर दी कि मैंने इधर सी के बदले पी ऐड कर देना चाहिए था, क्योंकि जब मेरा सी का सिग्नल आएगा तो पी क्लोज होनी चाहिए ना, सी क्लोज नहीं होनी चाहिए। ये डिपेंड करता है, कई लोग कॉल कॉल पे काम करते हैं, पर मैं आपको बता रहा हूँ आपको इसको कॉपी करने के बाद एडिट करना पड़ेगा, यहाँ पी डालना पड़ेगा, ठीक है जी, सी को पी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब हम चलते हैं इधर, तो मैं एक बार चेक कर लूँ कि ये पुट को क्या कहते हैं, क्योंकि मेरे को भी आइडिया नहीं है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ एंड पुट को ये I think हाँ पी कहते हैं। अगर ऊपर देखोगे तो पुट को पी ही कहते हैं। तो आपको अब ध्यान रखना है। चलो अब मैं एक सेंटेक्स बना देता हूँ फिर से। तो मैं क्या करता हूँ, सेंटेक्स तो बना हुआ ही था मेरे पास, मैं इसके बदले पी कर देता हूँ। तो मैं क्या, नहीं अब की बार में मैं सी रखता हूँ और जो नीचे सेंटेक्स आएगा उसमें पुट कर दूंगा। तो मैं क्या कॉपी करा, अब कॉपी करने के बाद मैं इसे कॉपी करने के बाद सेंटेक्स इधर गया और एक हॉरिजॉन्टल लाइन ली। आप चाहो तो इसे कहीं और भी एडिट कर सकते हो, मैं यहीं एडिट करके दिखा दूंगा। एंड इस सेंटेक्स को मैंने डाला। तो अब मैं चाहता हूँ भाई मेरी कॉल की पोजीशन, ए एस का मतलब है अल्टरनेटिव सिंबल, अगर मेरे पास कोई पोजीशन है तो वो कट जाए, वो कॉल साइड ही होनी चाहिए। तो मैंने इसमें लिखा है कि भाई कॉल की पोजीशन मेरी कट क्लोज हो जाए, जो कि एक्सपायरी ये होनी चाहिए, एंड पुट की पोजीशन लग जाए। तो पुट के लिए मेरे को जो सेंटेक्स है जहाँ सी लिखा था वहाँ पी लिखना पड़ेगा कैपिटल में। मैंने पी ऐड कर दिया सी को रिप्लेस करके, एंड क्रिएट कर दिया। क्रिएट करने के बाद आप रेड लाइन में देखोगे मेरे पास ये अलर्ट्स बन गया है। अब मैं जैसे इसे ट्रिगर करूंगा, पहले देख लेते हैं हमारे पास क्या है। तो अगर हम थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो हमारे पास कॉल की पोजीशन आप यहाँ देख सकते हो। एंड मैं चाहता हूँ अब मैं ये मेरी पोजीशन क्लोज हो जाए। क्यों क्लोज होगी देख बता देता हूँ मैंने क्या करा है। मैंने इस चीज़ को रिप्लेस नहीं करा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जब मेरा पुट का सिग्नल आए मेरी कॉल की पोजीशन क्लोज हो। एंड पुट के अंदर इस चीज़ में मैंने सी को पी हटा लगा बना दिया है जिससे कि मेरी पुट की पोजीशन लगे। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। तो मैं अब इसे ट्रिगर कराता हूँ। जैसे मैंने कैंडल के फ्रंट पे रखा, यहाँ अलर्ट्स आएगा एंड अलर्ट्स आते के साथ ही हम इधर जाएंगे, आपकी ये पोजीशन कट गई एंड नई पोजीशन पुट की लग गई। आप देखोगे सेम टाइम में हमारी लग गई। ये चीज़ जो मैंने आपको करके दिखाई है, ये मैंने दिखाई है आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर। आपको अपने इंडिकेटर के ऊपर करना है, जिस इंडिकेटर पे आप काम करते हो, जिस भी स्ट्रैटेजी पे आप काम करते हो उसके ऊपर आपको करना है। अगर आप स्ट्रैटेजी पे करते हो तो आपको थोड़ा सा एडवांस आना चाहिए, क्योंकि स्ट्रैटेजी के अंदर अगर आप ऑटो स्ट्राइक प्राइस कर रहे हो तो आपको डायनेमिक सेंटेक्स ऐड करने पड़ेंगे अपनी स्ट्रैटेजी में। तो मैं आपको बोलूँगा अगर बिगनर हो तो आप ऑटो स्ट्राइक प्राइस को इंडिकेटर में यूज़ करो। अगर आप स्ट्रैटेजी में यूज़ करोगे तो आपको डायनेमिक अलर्ट्स आने चाहिए, अलर्ट फंक्शन का यूज़ करना आना चाहिए। उसके अंदर इनबिल्ड आप सेंटेक्स डाल दोगे या इनपुट बॉक्स बना दोगे तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। अगर फिर भी इससे रिलेटेड आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना और हमें कांटेक्ट कर लेना। हमारी SPORT टीम को वो आपको नॉलेज दे देगी। SPORT टीम का नंबर आपको हमारी वेबसाइट पे ऊपर ही मिल जाएगा, कॉन्टैक्ट का पेज है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। नंबर चेंज होते रहते हैं क्योंकि ये toll-free नंबर है। बाकी आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हो और वहाँ पर हमसे चीज़ें पूछ सकते हो। आई होप आपको पता चल गया होगा कि DeltaIndia के अंदर ऑप्शन ट्रेडिंग कैसे करते हैं। Thank you for watching this video and bye.